desh tv की Surkhiyan में देखते हैं आज के देश विदेश की चर्चित खबरें। 12 मार्च की सुर्खियों में पहले स्थान में है, अब जातियों के नाम पर नहीं बनेगी कोई रेजिमेंट। मोदी सरकार ने साफ किया है कि अब किसी जाति या धर्म के नाम पर सेना में कोई रेजिमेंट नहीं बनेगी। इसके बाद समाजवादी पार्टी और भीम आर्मी के इस सपने पर पानी फिर गया है। दोनों वर्ग विशेष को लेकर सेना में रेजिमेंट बनाने की मांग कर रहे थे। अखिलेश यादव ने अहीर रेजिमेंट बनाने की मांग उठाई थी तो चंद्रशेखर ने अंग्रेजों के समय रही चमार रेजिमेंट को बहाल करने की। चमार रेजिमेंट के लिए कुछ दलित नेताओं ने राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का भी दरवाज़ा खटखटाया था। अब अहीर रेजिमेंट के लिए दक्षिण हरियाणा में कई बार प्रदर्शन भी हो चुके हैं। आज के सुर्खियों में दूसरे स्थान पर है 24 मार्च को अस्थायी मंदिर में होगी रामलला की प्राण प्रतिष्ठा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ 24 मार्च को अयोध्या के दौरे पर रहेंगे। सीएम योगी राम जन्मभूमि परिसर में बन रहे रामलला के अस्थायी मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। अयोध्या में ही रात्रि प्रवास के बाद सीएम योगी 25 मार्च की सुबह नवरात्र के प्रथम दिन रामलला के नई अस्थायी मंदिर में सीएम योगी रामलला का पूजा अर्चना भी करेंगे। जिला प्रशासन के सूत्रों के अनुसार सीएम योगी के अयोध्या दौरे की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। राम मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद अयोध्या में राम मंदिर निर्माण को लेकर हलचल तेज हो गई है। आज के सुर्खियों में तीसरे स्थान पर है विदेश मंत्री जयशंकर के बयान। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने गुरुवार को लोकसभा में कहा कि कोरोना वायरस का फैलना चिंता का विषय है तथा हम जिम्मेदारीपूर्वक इस पर प्रतिक्रिया दे रहे हैं। उन्होंने यह भी आश्वासन दिया कि सरकार दुनिया के किसी भी भाग में रहने वाले अपने नागरिकों की सुरक्षा और कल्याण के लिए प्रतिबद्ध है। लोकसभा में कोरोना वायरस के मुद्दे पर स्वतः संज्ञान के आधार पर बयान देते हुए एस जयशंकर ने कहा कि इटली में फंसे भारतीयों की मदद के लिए चिकित्सा दल भेजा गया है, जो जांच में नेगेटिव पाए जाएंगे उन्हें यात्रा की अनुमति होगी। वहां नोडल ऑफिस स्थापित किया जा रहा है। आज के सुर्खियों में चौथे स्थान पर है कोरोना का खतरा, चीन ने बंद किया माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई का रास्ता। इस सीजन में पर्वतारोहियों के लिए बुरी खबर है। दुनिया के सबसे ऊंचे पहाड़ पर विजय हासिल करने की उनकी ख्वाहिश पर प्रतिबंध लग सकता है, क्योंकि चीन ने अपने देश होकर जाने वाले माउंट एवरेस्ट के रास्ते को बंद कर दिया है। यह रास्ता तिब्बत की ओर से होकर जाता है। चीन ने कहा कि दुनिया का कोई भी पर्वतारोही माउंट एवरेस्ट को उत्तरी तरफ यानी चीन की तरफ से बढ़ने का प्रयास न करे। इससे कोरोना वायरस के फैलने का खतरा बढ़ जाएगा, क्योंकि अगर एवरेस्ट बेस कैंप पर कोरोना फैल गया तो किसी को भी बचाना मुश्किल होगा। आज के सुर्खियों में पांचवें स्थान पर है सुप्रीम कोर्ट का यूपी सरकार से पोस्टर लगाने के मामले में सवाल। लखनऊ में सीएए विरोधी प्रदर्शनकारियों के पोस्टरों पर सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार से कहा है कि फिलहाल ऐसा कोई कानून नहीं है जो आपकी इस कार्रवाई का समर्थन करता हो। साथ ही कोर्ट ने कहा कि यह बेहद महत्वपूर्ण मामला है। कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार से पूछा कि क्या उसके पास ऐसे पोस्टर लगाने की शक्ति है।
आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश सरकार ने नागरिकता संशोधन कानून के विरोध प्रदर्शन के दौरान हुई हिंसा और तोड़फोड़ के आरोपियों के पोस्टर हटाने के इलाहाबाद उच्च न्यायालय के आदेश के खिलाफ बुधवार को सुप्रीम कोर्ट में अपील दाखिल की थी। कोर्ट ने 9 मार्च को लखनऊ प्रशासन को यह आदेश दिया था। आज के सुर्खियों में छठवें स्थान पर है कांग्रेस ने दिग्विजय सिंह को दिया राज्यसभा का टिकट। मध्य प्रदेश में जल्द ही राज्यसभा की तीन सीटों के लिए चुनाव होना है। तमाम अटकलों को विराम देते हुए कांग्रेस ने दिग्गज नेता दिग्विजय सिंह को अपनी प्रत्याशी बनाया है। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के दिग्गज नेता दिग्विजय सिंह ने गुरुवार को राज्यसभा के लिए पर्चा दाखिल किया। इस दौरान दिग्विजय सिंह ने कहा कि उन्होंने कभी भी विचारधारा से समझौता नहीं किया है और न ही उन्होंने कभी पद का लालच रखा है। दिग्विजय सिंह ने नॉमिनेशन फाइल करने के बाद सोनिया गांधी, राहुल गांधी और सीएम कमलनाथ का धन्यवाद किया। आज के सुर्खियों में सातवें स्थान पर है एमपी के सियासी घमासान के बीच बोली शिवसेना। मध्य प्रदेश में ज्योतिरादित्य सिंधिया के कांग्रेस छोड़ने पर शिवसेना ने कहा कि महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे नीत सरकार मजबूत और अभेद्य है। शिवसेना के मुखपत्र सामना में गुरुवार को एक संपादकीय में युवा नेताओं की आकांक्षाओं की अनदेखी के लिए कांग्रेस की आलोचना भी की गई है। संपादकीय में कहा गया है कि बीजेपी महाराष्ट्र में दिन में सपने देखना छोड़ दे। गौरतलब है कि पूर्व केंद्रीय मंत्री सिंधिया ने मध्य प्रदेश के 22 विधायकों के साथ मंगलवार को कांग्रेस छोड़ दी थी। उनके इस फैसले से 14 महीने पुरानी कमलनाथ सरकार गहरे संकट में घिर गई है। आज के सुर्खियों में आठवें स्थान पर है कोरोना वायरस के डर से एचएनएलयू शटडाउन। कोरोना वायरस का डर पूरी दुनिया पर देखा जा रहा है। कोरोना के भय से जहां एक ओर शेयर मार्केट टूट रहा है तो वहीं दूसरी ओर बड़े-बड़े आयोजन रद्द किए जा रहे हैं। इन तमाम बातों के बीच छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर से एक बड़ी खबर आ रही है। कोरोना वायरस के भय से एचएनएलयू यानी हिदायतुल्लाह राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय को 18 मार्च तक शटडाउन कर दिया गया है। विश्वविद्यालय प्रबंधन द्वारा जारी निर्देश के अनुसार 18 मार्च तक एलएलबी, एलएलएम सहित सभी कक्षाएं रद्द कर दी गई हैं। आज के सुर्खियों में नौवें स्थान पर है इरफान खान की फिल्म देखकर लोगों ने दिए रिव्यूज। हाल ही में अभिनेता इरफान खान की मोस्ट अवेटेड फिल्म अंग्रेजी मीडियम रिलीज हो गई है। इस फिल्म ने ट्रेलर रिलीज के बाद ही दर्शकों की एक्साइटमेंट बढ़ा दी है। फिल्म सिनेमाघरों में तो कल यानी 13 मार्च को रिलीज होगी, लेकिन इससे पहले अंग्रेजी मीडियम का पहला रिव्यू आ चुका है। स्पेशल स्क्रीनिंग में सेलिब्रिटीज़ ने इस फिल्म को देख लिया है और कुछ ने तो सोशल मीडिया पर अपने रिव्यूज़ भी शेयर करने शुरू कर दिए हैं। सेलेब्स ने बताया कि इरफान खान, राधिका मदन और करीना कपूर स्टारर ये फिल्म क्यों देखनी चाहिए। आज के सुर्खियों में दसवें स्थान पर है भारत सरकार ने लागू किए नए नियम। कोरोना वायरस के कारण भारतीय सरकार ने बुधवार को वीज़ा जारी करने को लेकर नए नियम लागू किए हैं, जिसके बाद बीसीसीआई को बड़ा झटका लगा है। खबरों के मुताबिक कोविड 19 संक्रमण के खतरे के कारण सरकार द्वारा लगाई वीज़ा पाबंदियों के चलते 15 अप्रैल तक कोई विदेशी खिलाड़ी आईपीएल के लिए उपलब्ध नहीं रहेगा। सूत्र ने कहा, जो विदेशी खिलाड़ी आईपीएल खेलने आते हैं उन्हें बिजनेस वीज़ा कैटेगरी के तहत वीज़ा दिया जाता है।
सरकार के नए नियमों के कारण अब कोई भी विदेशी खिलाड़ी 15 अप्रैल तक भारत नहीं आ सकेगा। आपको बता दें कि इस साल आईपीएल में हिस्सा लेने के लिए लगभग 60 विदेशी खिलाड़ियों को भारत आना था।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.